पंचायत चुनाव में बिहारपुर में जिला पंचायत सदस्य पद पर हुए निर्वाचन में भाजपा समर्थित प्रत्याशी सुमन विजय प्रताप सिंह की जीत देव भाजपाइयों में खुशी की लहर दौड़ गई है। लगातार हो रही पराजय के बीच यह जीत भाजपा कार्यकर्ताओं के लिए किसी से जीवनी से कम नहीं है। सूरजपुर जिले के विकासखंड ओल्ड की जिला पंचायत क्षेत्र क्रमांक पच्चीस में निर्वाचित सदस्य विजय प्रताप सिंह के निधन उपरांत खाली हुई सीट पर उपचुनाव में छह प्रत्याशी मैदान में थे। इनमें मुख्य मुकाबला भाजपा समर्थित प्रत्याशी स्वर्गीय विजय प्रताप सिंह की पत्नी सुमन सिंह व कांग्रेस समर्थित प्रत्याशी रतन सिंह खेरवार के बीच था। दोनों ही राजनीतिक दलों के लिए यह चुनाव प्रतिष्ठापूर्ण बना हुआ था। भाजपा की ओर से चुनाव की कमान जिला अध्यक्ष बाबूलाल अग्रवाल ने संभाली थी। वहीं कांग्रेस की ओर से संसदीय सचिव व क्षेत्र के विधायक पारसनाथ राजवाड़े में चुनावी कमान संभाल रखी थी, जबकि भाजपा की ओर से पूर्व मंत्री रामसेवक पैकरा, प्रदेश महामंत्री सत्यनारायण सिंह, महेश्वर पैकरा, भूलन सिंह मरावी, मार्तंड साहू, राजू प्रताप सिंह, सुनील साहू, भाजयुमो जिला महामंत्री शांतनु गोयल, अमन प्रताप सिंह, modi जी बिहारपुर मंडल के समस्त भाजपा के कार्यकर्ता चुनाव प्रचार में बैठे हुए थे। कांग्रेस जिला पंचायत उपाध्यक्ष नरेश राजवाड़े, राघवेंद्र प्रताप सिंह, अखिलेश प्रताप सिंह, संतोष स्टडी, प्रवीण राजवाड़े, मुकेश अग्रवाल, राजू सिंह सहित उल्टी ही बिहारपुर के समस्त कांग्रेसी कार्यकर्ता भी चुनाव प्रचार में एड़ी चोटी लगाए हुए थे, लेकिन अंत में चुनाव परिणाम भाजपा समर्थित प्रत्याशी के पक्ष में आया। इस चुनाव में भाजपा एकजुट दवाई और सभी गांव में कार्यकर्ता अंतिम समय तक घटकर जीत हेतु पसीना भारतीय। सीमित संसाधन होने के बावजूद भी बड़े अंतर से जीत दिलाकर ही राहत की सांस ली। जिला पंचायत क्षेत्र क्रमांक पाँच स्वर्गीय विजय प्रताप सिंह दो बार निर्वाचित हुए थे। उनके निधन उपरांत खाली हुई सीट से भाजपा समर्थित प्रत्याशी सुमन सिंह चुनावी मैदान में थी कि लगभग पैंतालीस मतों से चुनाव, हालांकि आधिकारिक घोषणा बाईस जनवरी को होगी। भाजपाइयों का कहना है कि बिहारपुर की जनता ने ज्यादातर पोलिंग बूथ में जीत दिलाकर स्वर्गीय विजय प्रताप सिंह को सच्ची श्रद्धांजलि दी है।